वेलकम तो लोन फर एक्जाम मैं इस गुर्पीज सिंह इन इस फिडिल टॉक अबार थी एनमेट क्वांट की जो कट ओफ है वो सम्वेर राउंड आ विल टेल यू एक 75 प्लस या फिर एट लीस 70 प्लस तो जाएगी बट तो बी ओन सेफ साइट मेरे साब से 75 प्लस अगर आ कर सकते हैं उसके में बात करें वाले हैं तो लेट स्टार्ट के रिजल्स बहुत सारे आभी चुके एनमेट के लिकाप सारी स्टूंट्स लफ और एक हैं 249 और 242 विए ग्रेड स्कोर्स लाग 245 तो अच्य अच्य स्कोर आ रहे हैं सो आई रिकमेंड अगर आपने अभी तक त्यारी शुरू नहीं करिए या फिर अभी आपकी नंबर का मारे हैं तो आप 6 फूल और भी ले सकते हो अलग से फॉर अनमेट स्पेशली ठीक है अगर आपको अभी तक कोई भी नहीं लिए तो यह वाली ज़रू लेना पिलकुल से अगर आपके अगर आपके कोशन आते हैं 36 ताइम है 52 मिनिट्स अब इंपोर्टन यह है कि अगर मेरे 65 आ रहे हैं और मुझे 75 पर पहुंचना है या फिर 60 भी आ रहे हैं तो कैसे पहुंचा जाए सबसे इंपोर्टन बात स्टूडेंट्स आर वेस्टिंग जे टाइम इसके आपको पता है कि तीन से आएंगे और बारा कोशन आएंगे ठीक है यह आपको दिखा रहे हैं यह आपको एक स्टेजी बता रहा हूं अगर आप मौक दे रहे हूं यह पेपर भी दे रहे हैं तो उसमें क्या करना है let's suppose आपको पहला DI का कुशन ही आता स्क्रीन पर क्योंकि आप mark for later तो कर नहीं सकते ठीक है आपको इसमें skip करने के लिए यह तो answer तो करने ही पड़ेगा you have to answer the question you can't skip the question right so तो वहाँ पर अगर आपको पहला set जो आता है उगर उसमें दो graph हैं सिरफ like दो pie chart ही दियो है तो आप उसको कर सकते है it's doable अगर आ जाता है तीन pie chart वाला तो आप उसको छोड़ तो उसको skip करो दूसरा question ढूंड़ो जो दो chart वाला हो यह फिर एक chart वाला हो एक chart या दो chart वाला speculative होती है और इसमें गलती होने के चांश से बहुत जादा होते है तो इसके भरोसे मत जाओ इसका एक ही set करकर आओ वो भी जो कम वाला हो ठीक है बागी के question skip करते हैं mark B और C मैंने आपको बताई रख्या क्यों सा option mark करना होता है how to do the guesswork in the match वो video search कर लेना आपको मिल जाएगा ठीक है यह पता लग गया डीए पता लग गया और डीए जो है केसले tables graphs and pie charts ऐसे आते हैं और easy है doable होता है but calculated होता है और answer काफी है तक गलत आ जाता है इसलिए डीए में एकी set में recommend करता हूं time बचेगा बागी के दोन set skip कर देना mark कर देना B and C बागी अगर हम डीए तो हो गया अगर हम आए देखें 36 में से 12 question minus कर देंगे तो महाँ पास वह जाते हैं 24 question बागी को 24 question का क्या करा जाए तो बागी को 24 question में से number property जो की number system है आपको divisibility मतलब की format की Wilson की यह सारी theorem's remainder theorem's पढ़नी है ठीक है सारा कुछ पता होना चाहिए आपको remainder theorem के बारे में ठीक है factors multiples least LCM और HCF LCM ह सिर्फ के related question आई ही रहे है 101% आ रहे है तो L number system से अगर मैं कहूं तो 2-3 question तो यहीं से आ जाते हैं तो यह करके जाना है अगर यह छोड़ दिया तो 2-3 question आप छोड़ रहे हो logarithms के एक से 2 question आ ही रहे है 101% तो यह अगर छोड़ दिया तो आप 2 question छोड़ के जा रहे हो मैं आपको साफ सा बता रहा हूं कितने कितने question आ रहे हैं फिर arithmetic section के अंदर अगर आपसे नहीं हो रहा है यह वेली chapters तो आप इनको छोड़ दीजिए time speed distance time and work बट इन में से जितने भ ठीक है कोशिश करो कि इनके questions अगर आपको देख रहे हैं screen पर तो गलत ना करो उनको ठीक है उसके बाद algebra probability के अंदर आते हैं तो major chapter है probability PNC sequence series APGP इसको कहते हैं यह तीन chapter करने ही करने अगर यह नहीं हो पाता तो कोई बात नी ठीक है बट इन chapter से भी questions बहुत जादा आ रहे ह है तो इनको भी 101% करना है और यह easy भी होते हैं chapter के level of difficulty is not that high in the quant section as compared to the cat, okay cat से compare करेंगे तो ठीक है बाकी quant के अंदर आपको geometry पढ़ने की जूरत बिलकुल नहीं है, coordinate geometry पढ़ने की जूरत नहीं है, आपको mensuration पढ़ने की जूरत नहीं है, circles, circles, triangles, triangles, यह सब नहीं आ रहा है, यह slavers में है ही नहीं, ठीक है तो अगर आप इसका mock में इसके question कर रहे हो यहां फिर इसको practice कर रहे हो, especially for NMAT, तो यह wasting your time only, क्योंकि यह आ ही नहीं रहा है, ठीक है, clear, data vision बता दिया, फिर data sufficiency आता है, अगर आपने पीछे number systems कर लिया, arithmetic कर लिये, algebra कर लिए, probability कर लिए, तो यह data sufficiency automatically आपका हो जाएगा और 6-8 question आपके automatic बन जाएगे, ठीक है, so अगर आप मिलाज उलाकर, अगर हम बात करें, 24 attempt वो कर दोगे, और 1 set कर लोगे, let's suppose, ठीक है, 1 set आप करोगे, 4 वाला, तो आप somewhere around 28 questions के attempt करने के लायक होते हैं, और अगर आपके 25 मैं कहता हूँ, 25 आप कर लोग करता है, कि एक तो window system, उसके उपर मैं live session करने ही वाला हूँ, ठीक है, window system को लेके, थोड़े बच्छे, doubt में है, कि है ही नहीं, वो mail कर रहे है, knowledge, वो बहुत सारी ऐसे mail करते हैं, बट आप कुछ होता नहीं, so एक चीज़ मैं clear कर देता हूँ, यहाँ पर, अगर आपने mock में, किसी भी section में, ठीक है, मतलब 36, 36, 36, total 108 question है, किसी भी section में 35 कर दिया, इसमें 36, 36, तो आपका score 220 प्लस नहीं आएगा, अगर आपने इसमें 34 कर दिया, बाकि समें 36, 32 कर दिया, तो आपका score 220 प्लस नहीं आएगा, सब सारे के सारे question करना ही important है, अगर आपने किसी भी section में question यह चीज़े experience से पता लगती है कि अगर आपने कोई section छोड़ दिया कोई भी question छोड़ दिया score ही नहीं आता क्यों क्यों कि सारे question attempt करने में चाहें गलत भी क्या हो बट सारे question attempt करती है bonus point मिल रहे हैं इसलिए score boost हो जाता है समाज आ गई clear है तो सारे question attempt करना भी बहुत जाना दुरी है अगर आपने paper कर रहे हो और आपका छूट रहा है तो पहले तो उसको देखो कि भाई यह दो minute रहते हैं आप alarm लगा करें दो minute रहे हैं मैं सारे mark कर देता हूँ end में बात खतम दो minute में कोई भी आप equation ज्यादा धंका नहीं कर लोगे अगर वो नहीं किया तो आपके कभी भी score उपर boost नहीं हो पाएगा ठीक है तो सारे question attempt करना is very very important यह उनकी website पे लिखा हूँ है अगर आपका paper नहीं complete होता तो आपका marks में reduction हो सकती है अगर आप सच में कोई भी question section में छोड़ दोगे तो आप उस section के score बहुत नीचे आ जाएगा और आप कभी भी score नहीं कर पाओगे ठीक है बाकी changes on learn for exam अब हो बतायाता हूँ बहुत important है अब हमारी website पे daily test अब नहीं होगे तो अभी थोड़ टाइम बाद हम शुरू करेंगे को की cat के लिए हम जाधा करते थे ठीक है अब हम one full learn test करेंगे every Sunday हर Sunday free test होगा ठीक हो आपको उसकी notification आही जाएगी पता भी लग जाएगा and we will do the live classes 5 p.m. onwards on YouTube itself ठीक है मैं ही करूँगा and वो जो classes रहेंगी उसकी notification के लिए please नीचे bell icon जो दिया हूए उसको click कर देना and अभी जो मैंने खांसा वो because I am corona positive तो ऐसे खांसी जुकाम जी सब चलता रहता है but I am all okay and आप जीतो लास्ट वीडियो मैंने जो डाली थी that was about the gym PI के उपर को call wall आईगी नहीं उसकी query थी तो जिन्हों में भी comment किया I will answer tonight within one after this video to one or two hours so tension मतले ना उसका मैं सब का reply कर दूँगा ठीक है सभी के जितों ने भी comment किया होगा उस वीडियो के नीचे सबको reply मिल जाएगा ठीक है and please यह जितने भी free test हम डालेंगे full length वाले जरूर से देना it will help you to boost your preparation to be honest ऐसे free वाले काम करती रहते है ठीक है बट हमें YouTube पे कोई add नहीं आती इसके चक्कर में तो फिर भी support कर देन आपकी preparation हो जाए ठीक है क्योंकि बच्चे देते है क्योंकि यह daily test भी बहुत सारे लोग देते है बहुत सारे लोग देते है ऐसा निया कि कोई कम student दे रहे हैं बहुत सारे student देते है I know कि काफ़ी लोग mail भी कर सते हैं इसके लिए कि क्यों बंद करते हैं तो इसलिए मैंने व अधरिवर कोर्स विच दिवीज देवर्ल कोर्स फिलिट देवन देवा द्शर वकाइशमर कोम बंद कोर्या ट्न दोंट वगेत बारे में कुछ जानना कुछ पूछने करना है तो दिफिनली शेर करने या चैनल के बारे में इस इन्सिट्यूट जो भात दादा फोकस करता ह and meds naipur non-cant exams okay so thank you very much have a lovely awesome day ahead